Uttar Pradesh के वाराणसी में देश भर के मनोचिकित्सकों का महामंथन जारी है। बीएचयू के स्वतंत्रता भवन में आयोजित इस नेशनल सेमिनार में देश के अलग अलग राज्यों से करीब 1500 डॉक्टर इस महामंथन में शामिल हुए हैं। कोरोना के बाद अचानक बढ़े मानसिक समस्याओं को लेकर ये डॉक्टर चार दिन तक मंथन करेंगे। इसके अलावा इलाज की नई तकनीक और उसे कैसे हर राज्य के हर ज़िले में अपनाया जाए, इस पर भी विस्तार से चर्चा हो रही है। Indian Association of Private Psychiatry द्वारा इसका आयोजन किया गया है। डॉक्टर वेणुगोपाल झंवर ने बताया कि मानसिक रोगों से कैसे आम लोगों को निदान दिलाया जाए, इसके अलावा इस पर कैसे रोकथाम हो, इस पर एक्सपर्ट अपनी राय देश भर से आए डॉक्टरों को दे रहे हैं। चार दिनों के इस महामंथन में अलग अलग सत्रों में विभिन्न विषयों पर चर्चा होगी।
देश से सारे लोग यहाँ पे इकट्ठा हो रहे हैं। करीब 1500 से ज़्यादा साइकियाट्रिस्ट यहाँ इकट्ठा हो रहे हैं। और इस बारे में हम लोग ये दूसरों को बताना चाहते हैं कि ये मानसिक रोग ट्रीटेबल है और ज़्यादातर टाइम में हम इस कॉन्फ्रेंस के थ्रू एक दूसरे का जो नॉलेज है आदान प्रदान करते हैं। देश विदेश में अभी किस तरह के और रिसर्च चल रहे हैं, उस रिसर्च के बारे में हम एक दूसरे से अपने अनुभवों को साझा करते हैं। कोरोना के बाद तो काफ़ी बूम सा आ गया है मानसिक रोगों के प्रति, खासतौर से बच्चों में, परिवार में ये देखने को मिला है। लोग ऑफिस छोड़ रहे हैं, कई लोगों के जॉब चले गए तो जिसकी वजह से अभी तो डिप्रेशन के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़े हैं कोरोना के बाद से। इस पर भी हम लोगों ने इस इस अधिवेशन में एक उस पर भी दो टॉक रखे हुए हैं।
बताते चले कि कोरोना के बाद मानसिक समस्याओं के मरीज तेजी से बढ़े हैं, इसमें बच्चे भी शामिल हैं। डॉक्टर अनुकांत मित्तल ने बताया कि इस कॉन्फ्रेंस में उन पर भी एक सत्र में चर्चा होगी। इसके अलावा देश में अलग अलग जगहों पर जो रिसर्च हुए हैं, उसे प्रस्तुत कर नॉलेज का आदान प्रदान भी इसमें किया जाएगा। डॉक्टर अनुकांत मित्तल ने बताया कि मानसिक रोग का इलाज संभव है, इसके जागरूकता के लिहाज से भी इस कॉन्फ्रेंस को किया जा रहा है। वाराणसी में आयोजित इस कॉन्फ्रेंस में 1500 डॉक्टरों के अलावा 25 से ज़्यादा स्वास्थ्य सेवा कंपनियाँ और 100 से अधिक फैकल्टी और कई मुख्य वक्ता इसमें भाग ले रहे हैं।
ये हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है Indian Association of Private Psychiatry उसका तेईसवीं ट्वेंटी थर्ड एनुअल कॉन्फ्रेंस है, वार्षिक अधिवेशन है। इसके पहले मैंने 2004 में बनारस में की थी, अब 2022 में है। और इंडिया के अलावा Canada, America, UK, Sri Lanka, Nepal, Bhutan, Bangladesh, यहाँ से भी लोग आए हैं। इस बार की कॉन्फ्रेंस हमारी नॉर्मली ढाई दिन की होती है, पर इस बार साढ़े तीन दिन की है, क्योंकि।